मध्य प्रदेश मेयर चुनाव के पहले दौर के नतीजे आ चुके हैं। अजब एमपी की गजब बात यह है कि इन नतीजों को देखकर कांग्रेस और बीजेपी दोनों खुश हैं। और तो और सिर्फ एक सीट जीतकर केजरीवाल की पार्टी आप और Owaisi भी खुश हैं। लेकिन सच ये है कि छोटी लड़ाई बता रही है कि साल 2023 की बड़ी लड़ाई यानी मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 की लड़ाई के लिहाज से बीजेपी और कांग्रेस दोनों के लिए ही अच्छी खबर नहीं है। दरअसल बीजेपी खुश है कि उसे पहले चरण में सात सीटें मिली हैं। कांग्रेस खुश है कि उसने बीजेपी से तीन सीटें ले ली हैं और केजरीवाल खुश हैं कि एमपी में एंट्री मिली है। इस वीडियो में बताएंगे कि कांग्रेस ने कैसे बीजेपी से तीन सीटें झटकने में कामयाबी पाई, आम आदमी पार्टी को कैसे एमपी की राजनीति में एंट्री मिल गई और साथ ही ये भी बताएंगे कि ये नतीजे अगले साल मध्य प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनावों के बारे में क्या संकेत दे रहे हैं। ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि साल 2023 के समर में केजरीवाल और Owaisi की भूमिका क्या हो सकती है। अब आपको सिलसिलेवार 11 सीटों के नतीजों पर हार जीत की वजह समझाते हैं। पहला, भोपाल। बीजेपी की मालती राय ने कांग्रेस की विभा पटेल से छियासी हजार से ज़्यादा वोटों से जीत हासिल की है। भोपाल में नगरीय क्षेत्र में छह विधानसभाएं हैं, जिनमें से तीन कांग्रेस और तीन बीजेपी के पास हैं। यहां पर बीजेपी के कब्जे वाली गोविंदपुरा विधानसभा और हुजूर विधानसभा से बड़ी लीड ली, जबकि कांग्रेस मुस्लिम बहुल उत्तरी विधानसभा और मध्य से ही लीड ले पाई। भोपाल में मतदान से ठीक पहले धार्मिक ध्रुवीकरण से बीजेपी की राह आसान हो गई। भोपाल में बीजेपी और संघ की निचली इकाइयों का दमखम दिखा। साथ ही मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी काफी मेहनत की। दूसरा, इंदौर। बीजेपी के पुष्यमित्र भार्गव ने कांग्रेस के संजय शुक्ला को एक लाख तैंतीस हजार नौ सौ बानवे वोट से हराया। अठारह लाख से ज़्यादा वोटरों में से करीब ग्यारह लाख मतलब साठ दशमलव आठ आठ प्रतिशत लोगों ने ही वोट दिए थे। बीजेपी ने इंदौर के पचासी वार्डों में से चौंसठ पर जीत हासिल की है। वहीं कांग्रेस के अठारह पार्षद जीते हैं। इंदौर को सबसे साफ शहर का तमगा भी मिला हुआ है। ऐसे में बीजेपी को लेकर वहां के वोटरों में नाराजगी नहीं दिखी। इस सीट पर कांग्रेस ने अपने विधायक को उतारा था, लेकिन कुछ खास फायदा नहीं हुआ। तीसरा, ग्वालियर। कांग्रेस की शोभा सिकरवार ने बीजेपी की सुमन शर्मा को अट्ठाईस हजार आठ सौ पाँच वोट से हराया है। हालांकि परिषद यहां भी भाजपा की रहेगी, क्योंकि भाजपा के ज़्यादा पार्षद जीते हैं। ग्वालियर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का स्थापना काल से ही ऐसा गढ़ रहा है जहां बीजेपी को हराना नामुमकिन माना जाता है। यहां से बीजेपी के कई दिग्गज चेहरे आते हैं। सिंधिया परिवार की विजया राजे सिंधिया के वक्त से अब तक बीजेपी का दबदबा रहा है। केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और कांग्रेस छोड़कर बीजेपी का दामन थामने वाले एविएशन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया यहीं से आते हैं।
बीजेपी की हार के पीछे एक वजह उम्मीदवार के चयन को लेकर पार्टी में अंदरूनी लड़ाई भी मानी जा रही है। सुमन शर्मा के बारे में कहा जाता है कि वो केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के खेमे से आती हैं। वहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया चाहते थे कि पूर्व मंत्री माया सिंह को मैदान में उतारा जाए। सिंधिया का पक्ष कमजोर करने के लिए ब्राह्मण उम्मीदवार को टिकट देने की मांग उठाई गई, लेकिन सिंधिया ने भी रास्ता निकाला और पूर्व मंत्री अनूप मिश्रा की पत्नी शोभा मिश्रा का नाम प्रस्तावित किया। हालांकि सिंधिया की नहीं चली। माना जा रहा है कि ग्वालियर में कांग्रेस की जीत का असर आगे के चुनावों में भी पड़ सकता है। चौथा, जबलपुर। महाकौशल क्षेत्र के केंद्र जबलपुर में कांग्रेस के जगत प्रताप सिंह ने बीजेपी के जितेंद्र जामदार को चौवालीस हजार तीन सौ उनतालीस वोट से हराया है। जबलपुर से पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह चार बार के सांसद हैं। इसके अलावा बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का ससुराल है। साथ ही संघ का क्षेत्रीय मुख्यालय भी है। बताया जा रहा है कि बीजेपी के डॉक्टर जितेंद्र जामदार को लेकर पार्टी में स्थानीय स्तर पर नाराजगी थी, लेकिन आरएसएस के करीबी होने की वजह से उन्हें एक बार फिर मौका दिया गया। महाकौशल क्षेत्र में आदिवासियों की बड़ी आबादी रहती है। इसके अलावा साल 2018 के विधानसभा चुनाव में भी बीजेपी को यहां झटका लगा था। जबलपुर की आठ विधानसभा सीटों में से चार पर कांग्रेस का कब्जा है। जबलपुर में तेईस साल बाद कांग्रेस ने बड़ी जीत हासिल की है। हालांकि उन्यासी वार्डों में से चौवालीस वार्ड बीजेपी के खाते में गए हैं, इसलिए पार्टी की नगर सरकार बनेगी, लेकिन महापौर कांग्रेस का होगा। जबलपुर में ही एआईएमआईएम का सबसे बेहतरीन प्रदर्शन रहा है। यहाँ पर Owaisi की पार्टी को दो पार्षद सीट मिली है। पांचवा, छिंदवाड़ा। कांग्रेस के विक्रम अहांके ने बीजेपी के अनंत ध्रुवे को तीन हजार सात सौ छियासी वोटों से हराया है। कमलनाथ के गढ़ छिंदवाड़ा में सालों बाद महापौर की कुर्सी पर कब्जे को कांग्रेस करिश्मा नहीं मान सकती, लेकिन वापसी से कांग्रेस में थोड़ी उम्मीद तो जगी है। यहाँ मौजूदा 48 वार्डों में से कांग्रेस 26, बीजेपी 18 और बाकी तीन निर्दलीय उम्मीदवारों ने जीत दर्ज की है। बता दें कि साल 2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को बड़ी जीत हासिल हुई थी। बीजेपी को बड़ा झटका लगा था। छिंदवाड़ा के सात विधानसभा सीटों पर कांग्रेस ने कब्जा किया था। इसके साथ ही लोकसभा सीट भी कांग्रेस के पास है। छठा, सिंगरौली। सिंगरौली में आम आदमी पार्टी ने प्रदेश में अपनी एंट्री की है। बीजेपी के गढ़ में आम आदमी पार्टी की रानी अग्रवाल ने बीजेपी की चंद्र प्रकाश विश्वकर्मा को नौ हज़ार तीन सौ बावन वोट से हराया है। आम आदमी पार्टी की इस जीत के पीछे तीन वजह मानी जा रही है। एक जातीय समीकरण, दूसरा बीजेपी के अंतर्कलह और तीसरा कांग्रेस न बीजेपी वाला ऑप्शन। कहा जाता है कि सिंगरौली में ब्राह्मण वोटर करीब सैंतीस हजार हैं, लेकिन यहाँ बीजेपी ने चंद्र प्रताप विश्वकर्मा पर दांव लगाया। इससे ब्राह्मण वोटरों में नाराजगी दिखी। वहीं रानी अग्रवाल बीजेपी से इस्तीफा देकर आप में शामिल हुई थी। रानी अग्रवाल ने सरकार पर भ्रष्टाचार के आरोप भी लगाए थे। सातवां बुरहानपुर। बीजेपी की माधुरी पटेल ने कांग्रेस की शहनाज अंसारी को 542 वोट से हराया। पटेल की जीत में एआईएमआईएम का अहम रोल रहा। यहां असदुद्दीन Owaisi की पार्टी की शाइस्ता हाशमी ने दस हज़ार दो सौ चौहत्तर वोट हासिल किए। उसकी उम्मीदवार ने दस हज़ार से ज़्यादा वोट लेकर कांग्रेस को कुर्सी से दूर कर दिया, लेकिन नगर निगम की परिषद में अध्यक्ष को लेकर पेंच फंसेगा। यहाँ 48 वार्डों में से बीजेपी ने 24 और कांग्रेस ने 23 जीते हैं, जबकि एक सीट एआईएमआईएम के खाते में गई है। आठवां खंडवा। बीजेपी की अमृता यादव ने कांग्रेस की आशा मिश्रा को उन्नीस हज़ार सात सौ पैंसठ वोट से हराया है। यह सीट करीब आठ साल बाद दोबारा बीजेपी के खाते में आई है। इस सीट पर भी एआईएमआईएम प्रत्याशी शाकिरा बी को लगभग 9,500 वोट मिले हैं। नौवां उज्जैन। बीजेपी के मुकेश टटवाल ने कांग्रेस के महेश परमार को महज 736 वोट से हराया। माना जाता है कि मंदिर शहरों में बीजेपी और संघ की इकाइयों का बोलबाला रहता है। इस सीट पर भी मुख्यमंत्री शिवराज सहित कई बड़े नेताओं का जमावड़ा रहा। ऐसे में ये जीत बीजेपी के लिए अच्छी खबर है, लेकिन महज 736 वोट से जीत चिंता की वजह है। दसवां सागर। बीजेपी की संगीता तिवारी ने कांग्रेस की निधि जैन को 12,714 वोट से हराया है। इनके पति सुशील तिवारी पहले कांग्रेस की टिकट पर दो बार विधानसभा चुनाव लड़ चुके हैं, हालांकि जीत से दूर रहे थे। ग्यारहवां सतना। बीजेपी के योगेश ताम्रकर ने कांग्रेस के सिद्धार्थ कुशवाहा को 24,916 वोट से हराया है। सतना में टिकट बंटवारे के चलते खफा हुए कांग्रेस के सईद अहमद ने गाड़ी बदलते हुए बीएसपी के टिकट पर महापौर चुनाव लड़ा था और इसी के चलते कांग्रेस के सिद्धार्थ कुशवाहा के भारी मात्रा में वोट कटे, जिसके चलते उनकी हार हुई। अभी तक के नतीजों को देखकर समझ आ रहा है कि 2023 की लड़ाई में कांटे की टक्कर होने वाली है। कांग्रेस बीजेपी खुश तो हैं, लेकिन संकेत मिल रहे हैं कि 2023 में लड़ाई एक तरफा नहीं होने वाली है। ऊंट किस भी करवट बैठ सकता है। इससे पहले हम एमपी पंचायत चुनाव नतीजों में भी यही ट्रेंड देख चुके हैं। भले ही वहां पार्टी सिंबल पर लड़ाई नहीं हुई, लेकिन कांग्रेस ने खुद को 875 में से 386 और बीजेपी को 360 सीट मिलने का दावा किया है। ये भी संकेत मिल रहे हैं कि मुख्य लड़ाई तो बीजेपी कांग्रेस में होगी, लेकिन केजरीवाल और Owaisi भी अहम भूमिका निभा सकते हैं और अगर ये भूमिका वाकई अहम हुई तो कांग्रेस के लिए अच्छी बात नहीं होगी।